Bill Gates और Sam Altman, जिन्होंने ChatGPT बनाकर AI Revolution लाया, वो और उनके जैसे लोग कह रहे हैं कि अब हमें AI के development पे pause लाना चाहिए. क्यों? दो AI models को अलग-अलग तरीके से train करा गया. एक को chess के सारे rules और regulation बताये गया, ताकि वो ये सीख सके के chess खेलना कैसे है, एक को 10,000 से जादा chess game की वीडियो दिखाई गई, जिससे वो observe करके ये सीख पाया कि chess के game को जीतना कैसे है. And guess what? कौन जीता होगा? ये AI bot हमें बता रहा है कि कैसे AI को algorithm से हटा कर observing और learning based model बनाया जा सकता है. और इसका result कुछ खास अच्छा predict नहीं किया जा रहा. जैसे for example अगर हम इस chatbot को ये कहते हैं कि हमें हमारा environment clean करके दो. तो हमने इसे एक input दे दिया और एक output बता दिया. अब यहाँ से यहाँ तक जाने के लिए ये रास्ता अपना खुद पै करेगा. मानलो ये कहता है कि मुझे थोड़ी जादा computing power मिल जाएगी तो मैं अच्छे result निकाल पाऊंगा. अब ये suggest करता है कि अगर मैं bio weapon या कोई nuclear weapon छोड़ देता हूँ. तो इनसानों की तादात कम हो जाएगी, उससे consumption कम हो जाएगा, उससे हमारा environment ठीक हो जाएगा. पूरी स्टोरी जानने के लिए आप ये वाली वीडियो चेक आउट कर सकते हैं.